बात ये था कि अगर percentage भी आज मालूम रहता था तो rate से भाग देने पर time मालूम होता था ताइम से भाग देने पर rate मालूम होता था और गुन्या-गुन्यी वाला सवाल था जिसमें हम एक data आपको याद करवाए थे डाटा हमारा ये था दोस्तों डाटा ये था कि कोई धन धन हो गया और इधर लिखे थे परतीसत भी आज साइध ये आपको याद होगा सुनिएगा ये सिंपल इंटेस्ट का ये कुछ पॉइंट बताना जरूरी है चक्रवड़ी आज में हम इसी परधारित काम करेंगे कि कोई धन हो गया ध्यान दीजेगा अगर कोई धन दो गुना हो गया इसका मतलब है कि सौपरतीसत भी आज हो गया है ना कोई धन अगर डेड़ गुना हो गया इसका मतलब है एक हटा दिए 50% ब्याज हो गया आपको मैंने बताया था एक हटा के असव सटा के बोलना है एक हटा के और सव सटा के बोलना है जैसे कोई धन अगर धाई गुना हो गया इसमें एक हटा दीजिएगा देर बचेगा तो देर नहीं बोलना है डेर सौव परतीसत बुलना है अगर सारहे तीन गुनना हो रहा है तो सारहे तीन में एक हटा दीजिए धाई सौव परतीसत ब्याज होगा अगर कोई धन चार गुना हो रहा है तो मुझे उमीद है कि आपको ये पता हो गया कि 300% ब्याज हो जाएगा ये चीजे मैंने आपको सधारन ब्याज में बताया था आप सोचिए न कोई धन दूगना होने का मतलब अगर 100 रूपया आप लगाते हैं मुल धन और दूगना हो गया मतलब 200 हो गया मिस्तर धन तो ब्याज कितना आया भईया एक 100 रूपया 200 होने के लिए ब्याज आगया 100 रूपया ये 100 रूपया कितना परतीसत है तो 100 रूपया ब्याज आया है 100 रूपया मुल धन पर परतीसत के लिए 100 परतीसत से गुना 100 से 100 एक बार में कटा तो बोलिए 100 परतीसत ब्याज हुआ न यानि धन जब दुगना हुआ तो ब्याज कितना आया? 100% आया. ये बाते हैं. अब एक बात और था हमारा. एक बात और क्या था? आपको याद होगा. कि SI बराबर हमारा था R into T और ये था हमेशा परतीसत ब्याज के लिए. ये परतीसत ब्याज के लिए. ये ही बात था ना? मैंने आपको बताया था कि अगर रेट पांच परतीसत हो और चाइम तीन बरस हो तो आपको पता है कि परसेंटेज ब्याज क्या होता है? 5-15 परतीसत. ये सारी चीजे पर हम चर्चा कर चुके थे पिछले कलास में. दोस्तों, और अगर यही 15 परतीसत परसेंटेज ब्याज है, इसमें अगर टाइम से भाग दे देंगे, तो 5% आजाएगा, वो रेट आजाएगा, है ना, परसेंटेज ब्याज में T से भाग देंगे ता रेट मालूम, और रेट से भाग देंगे ता टाइम मालूम, यही तो होता है, आगे देखिए, अब अगर कोई धन, दुगना हो गया, तो यह बात समझ गये, अब यही चक्रविर्धी भ्याज में कुछ सवाल होगा, जो दुगना होगा, ती गुना होगा, रहाई गुना होगा, सवादो गुना होगा, ऐसा वाला सवाल आएगा आपके सामने, उस समय क्या करेंगे, कैसे बनाएंगे उस चीजों को ज जर्माली यह ऐसे कहता है कि पांच वर्स में, पांच वर्स में सदहारन ब्याज पर, सदहारन ब्याज की दर से कोई धन, कोई धन अपनी डेर गुनी हो जाती है, देर गुनी हो जाती है, हो जाती है, तो परतीसत ब्याज, तो दर परतीसत ग्याज करें, क्या करना है, दर परतीसत ग्याद करना है, पांच वर्स में सदहारन ब्याज की दर से कोई धन अपनी डेर गुनी हो जाती है, तो दर परतीसत ग्याद करें, तो दर परतीसत ग्याद करें, देर गुना हुआ है, ध्यान देंगे, अगर देर गुना हुआ है, तो परसेंटेज भी आज कितना होगा भीया, देर बोला है, एक हटा लिजी, 50% कहिएगा, अब परसेंटेज भी आज आपको पता है, आपको रेट पूछा है, तो यहीं न बताय थे, परसेंटेज भी आज में, अगर टाइम से भाग दे दीजिएगा, तो रेट मालुम हो जाएगा, वो 10% हो गया, अब 10% के दर से 5 साल में 10% से 50% भी आज हो ही जाएगा, यह बात था, अब देखिये जारा, अब अपने सामने जो चक्रविडधी भी आज का कुश्चन आया, कुश्चन क्या कहता है, देखिये सबसे पहले, तो इस बार जो सवाल है हमारा, मैं एक को मीटा दू जा रहा, आपको दिख रहा होगा अच्छे से, बहुत अच्छा, सवाल है, पहला, कहता है, एक निश्चित धनरासी, दो बरस में, अपने का 2.25 गुना हो जाता है, यादि चक्रविड़ी भी आज, बारसिक संयोजित होती, तो ब्याज की दर ग्यात करें, चक्रविड़ी भी आज का सवाल है, जब भी ऐसा हो ना, कि आप से ये कहे, आप से ये कहे, कि दो साल में हुआ, देर साल में हुआ, तीन साल में हुआ, ये आपको देखना है, दो बरस में, में कितना जानते हैं, दो बरस में 2.25 गुन्ना, ठीक है, तो अगर आप चाहते हैं कि एक बरस का क्या होगा, तो एक बरस का जो वो धन हो जागा, एक निश्चित रासी से दो बरस में अपने का 2.25 गुन्ना हो गया, यानि अगर एक सो रुप्या रहा होगा, तो सबादू सो हो गया, ये मिस्रधन हो गया है, इतना गुन्ना हो गया, इसको आपको क्या लिखना है, 2.25 है न, दो साल में हो जै तब बाबर 1.5, तीन साल में हो तो पाबर 1.5, चार साल में हो ता पाबर 1.5, ठीक है, बस अब ये हो गया आपका 15, यानि और बीच में 1.5, यानि कि वो एक साल बाद डेर गुन्ना रहा होगा तो एक साल बाद अगर डेर गुन्ना रहा होगा तो आप बताईए कि कोई दहन अगर डेर गुन्ना हो जाए ये एक साल का निकल गया और याद रहे एक साल का सधारन व्याज और चक्रविड़ी व्याज समान होता है अगर एक बरस का निकल गया ताविस्ता धरने भी आज के नियम पर है तो देर गुन्ना होने का मतलब है कि ब्याज कितना होना 50% होना यानि ये हो गया 50% थोरा सा कीरा है जो परसान कर रहा है चलिए देर गुन्ना देर गुन्ना यानि कि ब्याज है कितना 50% और दोस्तों इस बात को याद रखना है कि एक बरस का ये परसेंटेज ब्याज बर के बराबर ही होता है आपको हम ये सारी चीजे बता रखे हैं कि एक बरस कुछ कीरा है जो उड़ता है और लाइट के बज़द से और जिसके बज़द से बूड पढ़ा के वो खुद लिख के चला जाता है खर्श हम की है लिखता वो है एक बर्स का, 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 एस बरस का CI, एबम SI जो होता है न किसके बराबर होता है दर परतीसत के ही बराबर होता है का है? अगर माल लीजी यह रेट है पांच परतीसत ताइम है एक वर्स ठीक है ना? और आपको निकालना हो ASI फिर निकालना हो CI और रेट तो आपको पता ही है तो एक बरस में पांच एकम पांच परतीसत होगा SI, R2T और CI भी पांच परतीसत होगा क्योंकि अगला साल से न चेंज होगा तो एक बरस का अगर आप परसेंटेज ब्याज पता कर लिए तो उधर के बराबर ही होगा चाहे वो एक बरस का चक्रविर्धी ब्याज का ब्याज क्यों न हो परतीसत में चाहे एक बरस का सधारन ब्याज क्यों न हो परतीसत में एक बरस का जो ब्याज होगा एक बरस का परसेंटेज ब्याज हमेशा दर के बराबर ही होगा आईए अगला सवाल पढ़ाते हैं अगला है कि एक निश्चित धनवासी चार बरस में अपने का 512 बटा 162 गुना हो जाती है यादि चक्रबिधी व्याज की वारसिक संयोजित हो चक्रबिधी व्याज वारसिक संयोजित हो तो व्याज की दर ग्यात करें आईए तो इस सवाल में हमारा जो है कुश्चन दिया हुआ है और ये कुश्चन भी बहुत प्यारा सा कुश्चन है दोस्तों एक निश्चित धनवासी चार बरस में अपने का 512 बटा 162 हो जाता है कितने साल में चार साल में अच्छा ऐसा डाटा यहां पर जरूर रहेगा जो डाटा आगे हल हो सकता है ये चार साल में चार साल में कितना हो गया है पांच सव बारह बटा 162 इसका ये मतलब है कि ये मुल्धन है सरी उपर मिस्र धन आ नीचे मुल्धन है यानि 162 रूपिया था उपांसो बारा हो गया अच्छा इसको काटते हैं तो आधा उपर हो जागा पांसो बारा का अधा दूसो चपवन 162 का अधा हो जागा 81 ऐसे भी लिख सकते हैं यह 4 साल का 256 बटा 81 है अगर आप चाहते हैं केवल एक साल का निकालना तो याद यह 256 बटा 81 है न और यह कितने दिन का है चार साल का तो पावर 1 वाइब 1 वाइब 4 लिखिए गाए 1 वाइब फोर तीन साल है तो 1 वाइब 3 एक साल मिलाना है तो और 5 साल का है तो 1 वाइब 5 सुनिए अब यह 256 चार के पावर 4 होता है यानि 4 बटा 3 आजाएगा क्योंकि 4 चार बट्वार वारई टिन चार बडिन चार बार होगा तब हो जाएगा दूस्ट्वर छपन नहीं शमझें यानि बर्ड dengan इंगर शोल्ण को चाहें था 256 है अब बट्टा 81 है और इसका पावर 1 by 4 है तो 1 by 4 ठीक चाहो तो आप इसको यहाँ 1 by 2 आप फिर 1 by 2 लिख सकते हो ऐसे यह हो जागा 1 by 2 1 by 2 गुना हो के 1 by 4 अब 256 का आएगा 16 181 का आएगा 9 ए गो तई पावर 1 by 2 अब फिर 16 का आएगा 4 आ9 का आएगा 3 यह बात है अब देखें एक साल का आगया चार बता 3 भग आप चार बता 3 भग यह हो गया धन 4 बता 3 अब 4 बता 3 का क्या मतलब है जानते हैं यह 4 बता 3 का मतलब है कि 4 अ दर के बराबर ही होता है चाहे उचक्र बिर्धी भी आज हो, चाहे सधार्न भी आज बार-बार मैं यही चिला-चिला कर बोल रहा हूँ आईए, अगला सवाल पर चलते हैं अगला सवाल है हमारा और देखिए इसको भी बुलाल लेते हैं यहाँ पर और देखिए, कुश्चन आपके सामने कहता है, एक निश्चित धन्रासी एक बरस में अपने का 625 बट्टा 256 गुना हो जाती है यादी चक्र बिर्धी भी आज तीमाही सयोजित हो तो भी आज की दर गयात करिए दोस्तों, थोड़ा सा सवाल अब चेंजिंग हो गया तीमाही का चर्चा हो गया तो एक चीज हम आपको पहले पढ़ाना चाहेंगे इस सवाल को अभी नजर अंदाज कीजिए आप चाहे तो हम एक ब्लैंक पेज ले लेते हैं ठीक है क्योंकि ये तीमाही, पचमाही, अठमाही, नौमाही बला सवाल होगा न यानि संयोजन बला सवाल आ जाएगा कैसा आ जाएगा संयोजन कहेगा ब्याज छोमाही संयोजित होता है ब्याज अठमाही संयोजित होता है संयोजन का मतलब होता है 6 माही सायोजन का मतलब होता है कि ब्याज 6 महिना में जूर जाएगा मुलधन पर इसका ये मतलब होता है दोस्तों तो एक काम करते हैं ध्यान दीजेगा एक काम करते हैं थोरा सा मच्छर परिसान कर रहे हमें तो जब ब्याज जब भी संयोजन बला जाए सवाल संयोजन बला और कहेगा कि 6 माही ब्याज संयोजी तो होता है तिन माही संयोजित होता है पच माही संयोजित होता है चार माही संयोजित होता है ऐसा बोलेगा सत माही संयोजित होता है ऐसा जब भी आ जाएगा न तब क्या करना है सुन लिजे सवाल को बनाते टाइम रेट और टाइम पर धियान आपको देना है छौमाही हो गया तो एक साल में कितने बार छौमाही होगा दो बार तर रेट में कर देना दूसरे भाग ताइम में कर देना दूसरे गुना तब बनाना सवाल अगर मालो कोई सवाल में रेट आपको 10% दे रहा है टाइम आपको एक वर्स दे रहा है और कहता है कि ब्याज छौमाही संयोजित है तो क्या करना रेट में दूसरे भाग कर देना 5% ताइम में दूसरे गुना कर देना क्योंकि छौमाही साल भर में दो बार होगा अब यह दो बरस असावाल बनाईएगा इसको लेके दो बरस को लेके और 5% को लेके समझियेगा कि हमारा 5% वारसिक चलेगा अदू बरस के लिए चलेगा अईसे बनाना है सवाल ठिक है आईए अच्छाई दू कहां से आया तो देखे बारों महिना होता है 6 माहि कए बार तो 6 से भाग दिए तब 12 को 6 से काठ दिए दू आया इसलिए भाग दूशे अटाइम में दूसे गुना तिन माहि है तब तिन माहि सीधा सीधा अब जानते न कि 4 बार होगा बार में 3 से भाग देंगे तो 4 formation तो भाग दे-देना है 4 से रेट में अगुना करन है चार से टाइम में रुक जाएंगे पजमाँ ही कर लेंगे उससे सवाल बनाएंगेic क्लिए यानि कि तीन से रेट में भाग होगा अगुना होगा तीन से टाइम में सातमा ही तसीधा बारा वट्टा साथ से भाग होगा अगुना होगा बारा वट्टा साथ से इस बात को आपको याद रखना है ठीक है आई ये कि चलिए कि अच्छा ये सवाल से पहले कर सवाल हमें चलना है सवाल है हमारे सामने कि एक निश्ची धनडासी एक बरस में अपने का 625 बटा 256 गुना हो जाती है यादि चक्रविर्धी ब्याज तिमाही संयोजित हो तो ब्याज की दर ग्यात करें अच्छा ये देखिए यहाँ धन जो हो जाता है एक बरस में अपने का अच्छा अतिमाही बोला है देख लिजिए साप साप तिमाही का चर्चा हुआ है एक साल में तिमाही कितने बार होता है पहले तो आपको टाइम दिया हुआ है दोस्तों टाइम दिया हुआ है एक बर्स एक बर्स दिया हुआ है दिया हुआ है न और रेट नहीं पता हमको आएसे सवाल में हमको क्या करना होगा कि टाइम एक बर्स दिया है tech हमको नहीं पता ही पूछ बहें किया है लेकिन अगर तीह मैं का चर्चा हुआ है तो तीमाही होगा चार बार तो टाइम में 4 से गुना करेंगे और रेत में 4 से भाग देंगे याद रखिये ग़ाई बाद काम करेंगे यानि अब जो सवाल बनेगा उन रेट में चार से भाग होकर बनेगा रेट में चार से भाग होकर बनेगा यहां रहता तो हम भाग कर लेते लेकिन उसको तो निकालना है हमें यह बात हम फिर से पूछेंगे लास्ट में चार से हम भाग दे लेते टाइम में चार से गुना रेट में चार से बताना है चार बरस का जो रेट रहता है उसमें चार से भाग दे के रेट नहीं पता है तो उमकी इसको भाग दे लेकिन देखे रेट पूछा है ता सुनिए यानि इस सवाल जो बन रहा है टाइम में चार से गुना होकर बन रहा है और रेट में चार से भाग होकर बन रहा है ऐसे समझना है, और धन जो हुआ है भाईया, उचार बरस में हुआ है, कितना जानते हैं, इस चार बरस में हुआ है, तो एक बरस में कितना हुआ होगा? तो एक बरस में करने के लिए 625 अब बटा 256 इसका पावर हमको, चार साल का था ना, चार साल का था, तो पावर 1 वाई 4 चढ़ाना होगा, तो 625, पाँच के पावर 4, 625, आ यहां 4 के पावर 4, 256, यानि 5 बटा 4 आ जाएगा, इसका बर्गमूल आ फिर बर्गमूल, पाँच ब 456 रूपया हो जाता है 625, चार साल में, लेकिन 1 साल में 4 रूपया, ताचे रूपया हो पाता है, तो दोस्तों, यह परतीसत ब्याज कितना हुआ? परतीसत ब्याज बताईए न जरा, सुनिए कैसे? यह है मिस्रधन आपको कि 5 बटा 4 हो जाता है, तो ब्याज 1, 4 पर, आप lah परतीसत के लिए 100 परतीसत से गुना ता चार से काटे कितना बार में पचीस बार में तब पचीस परसेंट आया अच्छा आप लोग इसी को मार दीजिए गाएं सब यह परसेंटेज ब्याज भले ही एक साल का आया है तो इदर हुआ इदर हुआ लेकिन इस सवाल का कंडिशन कि टाइम में पहले भाग हुआ टाइम में गुना हुआ है चार से और रेट में भाग हुआ है चार से ता चार से भाग होने के बाद ही हुआ है पाचीस परसेंट इदर हुआ क्योंकि एक साल का परसेंटेज ब्याज दरे के बराबर ना कई बार बता आ चुके हैं तो एक ब पहले तो टाइम में 4 से भाग हुआ, रेट में 4 से भाग, तब भाग होने के बाद 25 हुआ, तब अगर रियल पता करना है, तो वो रेट होगा जब एकड़ा में 4 से गुणा करिएगा, यानि 25 चोगा 100 परसेंट रहेगा तब, यानि कि 100 परसेंट रहेगा, तब जाके 256 रुप क्योंकि जब भाग होके बना था, तो वापस लाने के लिए हमें गुणा करना होगा, आईए, इस सवाल को भी देख लेते हैं, क्या करता है, सवाल का कहना है, 474 रुपय का ध्वन दो बरस में, 5766 रुपया हो जाता है, चक्रविधिप आज की दर ग्यात करें, अच्छा यह दो साल में हुआ है, इतना रुपईया का धन दो बरस में इतना हो जाता है ये मुल धन है ये मिसर धन है तो हम लिखेंगे कि दो बरस में कितना हो जाता है ये धन हो गया इतना यानि 576 अब हो गया है पहले कितना था? 474 ही था ठीक है? ये दो साल में तो दोस्तों अब इसको अगर हम काटते हैं तो कट जाएगा हमारा चुकि 741, 11, 11, 14, 15, 16, 12, 17, 19, 25, 24, 3 से कट जाएगा, 3 से 19, 27, 57, 53, 26, 36, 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 37, और कट जाएगा हमारा, दो से कट जाएगा, तो दो सत्य, 14, 28, 16, 24, 8, इसको अगर हम काटते हैं दो से, तो दू नमा अठार, दू नमा अठार, दू चाके, बार, दू एकम दू, दोस्तों यानि यह जो हमारा हो गया न, यह 971 बत्ता कितना हो गया, 784, इसको काट कितना हुआ, यानि दू साल में, 971 बत्ता, 784 हो जाएगा, यानि कि अगर 784 रहेगा, तो 961 हो जाएगा, जैसे, 474 हो गया, 576, यानि कि 474 रहता, तो 576 होता, अगर 784 रहता, तो 961 होता, दू साल में इसका यह मतलब हुआ, तो अगर हम एक साल का निकालना चाहें, तो यह 961 बत्ता, 784 है, यह दू साल का नहें, तो पाबर 1 वाई 2 बोले हैं करना है, 971 होता है, 31, 971 का बर्ग मुल एक तीस, अगर 784 का हो जाता है, 28, अब आपको सोचना है, कि 31 है मिस्र धन, 28 है मुल धन, तो भईया ब्याज कितना हुआ, तो हम परतीसत ब्याज निकालना है, एक साल का, क्योंकि एक साल में कनवर्ट हो गया है, और एक साल का परसेंटेज व्याज धर ही होता है, तो ब्याज हुआ तीन, कितना पर, 28 पर, अब परतीसत के लिए 100 परतीसत से गुना, चार से काटे हम, तो चार सते अठा, इस चार से काटा 25 बार में, 25 ती आई, 75 बट्टा 7, भाग लगा सकते हैं, ये भाग लग जागा, 7 एक साथ एकम, इस, 14, 8, 76, 9, 7, 63, 10 सते 70, 10 पूर्णाइक, 5 बट्टा 7, 10 पूर्णाइक, 5 बट्टा 7, ठीक है, अगला सवाल आते हैं, आईए दोस्तों, एक सवाल और देख लेते हैं, सवाल है कि 3,45,600 रुपया का धन तीन बरस में, 4,49,400 रुपया हो जाता है, तो चक्रविधी भी आज की दर ग्यात करिए, ठीक है, चलिए बहुत अच्छा सवाल है, क्योंकि 3 साल में बोला है, हो जाता है, कितना धन, 3,45,600 रुपया धन, ठीक है, अब हम इसका 2,0 से 2,0 काट दिये, और अगर 2 से काट देते हैं, तो भाईया, इस 17,56 के अधा 28, अगर इसको 2 से काट देते हैं, तो दो दूना चार, दू एकम दू, और दूना मा, 18, दू सते 14, ठीक है, तीन साल में हो गया है, एक कीस सव, संतानवे, और बट्टा सत्रा सो अठाईज, मतलब तीन साल में ये का सकते रेशियों, की सत्रा सो अठाईज, अगर धन रहता, तो वो 297 हो जाता, ठीक बात है, बीच बीच में ये कीरा, आज बहुत परेशान कर रहा है, मुझे, चलिए, अब ध्यान दीजेगा, तो एक साल का, वन इयर का, निकालने के लिए हमीं क्या करना होगा, वही, 297 अबट्टा, 2728 है ना, कितने दिन का है, तीन साल का, तब पावर 1Y3 करेंगे, 1Y3 करेंगे, तो 297 अबे 3 का क्यों होता है, थुरा स्कॉयर क्यों याद कर लिजेगा, और 278 अबारा का होता है, यानी कि वो धन एक साल में अगर 12 रूपया होता, तो 13 रूपया हो जाता, तो बताये, अगर हम प्रसेंटेज ब्याज निकाल ले एक साल का तो उधरे के बरावर होगा ना कि दोबार ndra3 रुपया हो जाता है बारे रुपया तब या इक ब्रुपया देता है कि तना पर बारा पर आप प्रतीसत में लाना है तो भाई 100 परतीसत से गुना करना होगा 4 ती बारा, 4 से कटा 25 बार में 25 बटा 3 यानि 8 पुर्णाक, 8-34, 21 यानि 8 पुर्णाक 1 बटा 3 परसिंट हमारा हो जाएगा दर तो दोस्तो मुझे उमीद है कि आपको आज का कलास बहुत ही असानी से समझ में आया होगा और ये गुन्ना गुन्नी वला जो चक्रविर्धी भी आज का होता है ये बहुत खतरनाक सवाल है तो रहने देते हैं आज के लिए ही तक